दिली की सीमाओं पर किसान लगातार तीन क्रिशी कानूनों के खिलाफ डटे हुए हैं। वही सिंगूबोर्डर से लगातार दुखद समाचार सामने आ रहे हैं। आज पिर एक युवा किसान ने सिंगूबोर्डर पर दम तोड़ दिया। बता जराहा है कि युवा किसान हरेंदर सिंग करनाल के असंद का रहने वाला था और दैगात की वजह से उसकी मौत हुई मौत हरें न्य॥ा समय से जब से अंदोलन चुर रह fatah और ये हुपधूरी अपनाव गाउं है उसकी लगाअ कारा है यहां तो प्हुत में घरिबा'Mahak रहता है यहां कुछ और कारन हो पोस्ट मार्णम के लिए अबने आपर से उलस्पिक्स होने बित कड़े हैं और रात को यह सोया है बिल्कुल सभी सारो रात को दो बर उठा भी है साथ के और विचार साथ ही साथ में सो रहे विट रहा दिने पर जब सुबह उठाया गया तो उठा नहीं उसके वो डॉक्टर क बलाया जा उन्होंने इंको मृत गोशित कर दिया और बहुत बड़ी भाई की साथत है यह अंदोलन में कबाया था यह अंदोलन का लगातर हिस्सा है यह पहले भी दस दिन की डूटी देगे गया तीन तीन तारीकों चार दिन पहले भी इसी दोबारा से फिरा गया था यह और रोडियो ड्राइब मोल के सामने इनके गाहों के ट्रादियां थी जहां पर यह रहता था वही पर एक लंगर चलता है वही पर यह सेवा करता था शरी काम क्या करता था यह गाओ में काम इन पर तीन-चार एकड़ जमीन है दो बही है और बहुत गरीब प्रवार से है ना दो जिसे साथी है वह बता रहें कि आर्टाइब सेश्की मुझी होई है यह फिर भी हम शरकारी प्रवजी जिए सोजी मतमें इसका पॉस्बाटर कर वा रहे है कि यह का पे हुआ शिंगोपोडर पे इस इंगोपोडर पे निवासरी है कि आंदुल में रेडियो माल है ठीड मिर्तक किसान शुरू से ही आंदोलन में जुड़ा हुआ है पॉलिस का कहना है कि फिलहाल इरदैगात की वजह से किसान की मौत बता रहे हैं लेकिन असल कारणों का वजह का पता पोस्ट मौटम रिपोर्ट आन के बाद ही चलेगा सुनी पस्य पवन्राथी पंजाब केसरी टीवी